स्वच भारत मिशन एक कदम स्वच्छता की ओर अक्सर किताबों में, अकबारों में, दीवारों पर और कई सामानों पर आपने ये नारा खूब लिखा देखा होगा लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि हम सब इन शब्दों पर कितना अमल करते हैं? क्या हम वाकई अपने घर, आसपास और वातावरन को स्वच रखने में मदद करते हैं? नहीं, क्योंकि हम सिर्फ अपने घरों को साफ करने के जिम्मेदारी निबहते हैं और घरेलू कूडे कच्रे को घरों से निकाल कर बाहर फेंक देते हैं चाहे कूडा घर में या कच्रा गाडी में अगर वाकई आप ऐसा कर रहे हैं तो सही मायनों में आप अभी भी स्वच भारत मेशन का मकसद समझने में नाकाम हैं क्योंकि स्वच भारत मेशन का मकसद सिर्फ अपने घरों के सफाई करना नहीं बलकि अपने समाज और वातावरण के स्वचता के प्रती जिम्मेदारी निभाना भी है इस मेशन का मकसद सिर्फ कच्रे को बाहर फेंकना नहीं बलकि कच्रे का सही ढंग से उपियोग करना है और हर तरह के वेस्ट को लाब कमाने में इस्तिमाल करना है अब सोचिए कि हम में से कितने लोग ऐसा कर रहे हैं अकसर हमारे घरों में दो तरह का कच्रा उत्पन होता है ठोस कच्रा और गीला कच्रा ठोस कच्रा यानि प्लास्टिक, कांच, लोहा, पुराने अखबार, कागज, इत्यादी गीला कच्रा यानि सड़े गले फल सबजियां, सबजियों और फलों के छिलके इस्तिमाल हुई चाय पत्ती, बचा हुआ खाना, फूल, छोटे घास के टुकडे, अंडे कचिल का इत्यादी रिसाइकल होने के बाद दोबारा इस्तिमाल होने वाले कच्रे को हमेशा रसोई के कच्रे से अलग रखना चाहिए हमें इन्हें अलग कूडे दान में डालना चाहिए फेंकने के बजाए इसे बेच कर हम लाब कमा सकते हैं और इस तरह ये कच्रा सही ठिकाने पर पहुँच जाता है जबकि रसोई घर के गिले कच्रे को एक अलग कूडे दान में रखें तो इसका बहतर उपयोग कर सकते हैं कमपोस्टिंग की प्रक्रिया के जरिये इस घरेलू गिले कच्रे से हम घर पर ही प्रकृतिक खाद बना सकते हैं कमपोस्टिंग एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें और्गैनिक या कार्बनिक पदार्थ या खाद ये कूड़े को पानी, वायू की मदद से सूख्षमजीव खाद के रूप में परिवर्तित कर देते हैं। ये खाद हमारी फसलों और पौधों के लिए भी अच्छा होता है, क्योंकि इसमें किसी भी प्रकार का रासायनिक पदार्थ नहीं होता, इसलिए ये मिट्टी के लिए लाबजायक होता है। इस काम को कैसे करना चाहिए? अब ये देखिए। असल में सुक्ष्मजीव कंपोस्टिंग के लिए चार चीजों का होना बेहत जरूरी है, जैसे सूखी पत्या, धूल मिट्टी, फटे पुराने कागस के टुकडे, लकडी का बुरादा, भूसा और धान का छिलका, इन सब से कार्बन गैस का निर्मान होता है। बजे-कुचे फल और सबजियों के कच्रा, फूल, छोटे घास के टुकडे, अंडे के छिलके से नाइट्रोजन गैस बनती है, हमारे वायुमंडल से हमें ऑक्सीजन मिलती है, और पानी की सही मात्रा इस कच्रे को सड़ने में मदद करती है। ये सारा कच्रा हमें घर में ही मिल जाता है, बस हमें इस कच्रे से खाद बनानी की प्रक्रिया के बारे में सही जानकारी होनी चाहिए। पर्याप्त मात्रा के लिए हाथों से हलका पानी छिड़कना है, और फिर इस गढड़े को ढखकर करीब दो महिने के लिए छोड़ देना है। दो महिने बाद जब आप गढड़े को खोलेंगे तो आपको उच्चतम गुणवत्ता का बढ़िया जैविक खाद मिलेगा। तो है ना कितना असान गीले कच्रे से बढ़िया जैविक खाद का निर्मार्ण। अगर आपके घर में गढड़ा खोदने की जगह नहीं है, तो आप कमपोस्ट पिट की जगह ये खाद कमपोस्ट बिन में बना सकते हैं। किसी भी बड़े अकार के घर, पुराने ड्रम या धक्कन वाली बाल्टी में आप कमपोस्ट पिट बना सकते हैं। बशर्ते कि उसमें हवा जाने की जगह जरूर हो। कंपोस्ट बिट में चार छेद करके आप उसे हवादार बना सकते हैं, हाला कि कंपोस्ट बिट में नमी की पूर्थी मिट्टी से हो जाती है, लेकिन कंपोस्ट बिन में आपको थोड़े-थोड़े दिनों के अंतराल पर पानी छिड़कना होगा, ताकि बर्तन में नमी बनी और कंपोस्टिंग की प्रक्रिया चलती रहे। शहरिक शेत्रों में लोग इस खाद को अपने गमले वक्यारियों में इस्तमाल कर सकते हैं। इससे वो अपने पौधों और मिट्टी को भरपूर पोशन दे सकते हैं। कच्रे से कंपोस्ट बनाने की प्रक्रिया के दौरान कुछ और सावधानियां बरतना भी जरूरी है। कंपोस्ट बनाने के लिए कुड़ेदान में क्या न डालें। पुराना सड़ा हुआ या बदबुदार खाना, मांस और हड़ियां, जानवरों का मल, रसायन पदा अर्थ बैटरी, बीमारी लगे पौधे, दवाईयां, प्लास्टिक के बैग इत्यादी। ध्यान रहे कि कंपोस्टिंग एक प्राकृतिक प्रक्रिया है, इसलिए इसे प्राकृतिक तरीखे से बनाना ही कारगर है। लिहाजा इसमें किसी भी तरह के रसायन का इस्तमाल हानिकारक ह इससे कंपोस्ट बनाने की प्रक्रिया प्रभावित हो सकती है। कंपोस्टिंग की प्रक्रिया से ना सिर्फ हम गीले कच्रे का सही प्रबंधन कर सकते हैं, बलकि अपने वातावरन को भी साफ सुत्रा बनाने में मदद कर सकते हैं, और घर बैठे मुफ्त में ही उच्चतम गुणों वाला बढ़ी आखाद बना सकते हैं। है तो अपनी जिम्मेदारी को पहचानने की हम बदलेंगे तभी तो देश बदलेगा। आओ मिलकर संकल्प लें। ना रहेगा वेस्ट ना करेंगे वेस्ट।